हमारे पूर्वजों नों भी जाना था व्रुक्ष, पेड, जाड, जंगलों का महत्वर। इसलिए वे सदा इसका सरक्षन और समवधन करते आये। लेकिन बरते शहरों ने उन व्रुक्षों को कटवा कर मनुष्यता के लिए मुसिबत के पहाड खड़े कर दिये। प्रकूर्ति का संतुलन बिगार दिया। मनुष्यकों अब पेडों का महत्व समझ में आया तो पुना व्रुक्ष वल्ली आमा सोयरे कहते पेड लगाना शुरू किया। कहा जाता है शेरशाह सुरूरी ने राज मार्क बनवाते उनके दोनों और पतिकों को छाय मिले इस हेतु व्रुक्ष लगाए थे और उप्युक्त काम किये थे। बात चल रही है व्रुक्ष लगाने की तो मनपा अमराउती द्वारा सडक के किनारे लगे व्रुक्ष और उसकी बढ़ी टहनिया जो रहदारी में अर्थडा निर्मान करती है तथा प्रकाश व्यवस्ता को प्रभावित करती है। इसी टहनिया मातर काटने लाखों के खर्च से एक मशिन मनपा ने खरीदी थी। पता नहीं अब वो मशिन है या नहीं है या कारियरत है या नहीं है। मातर कमिशन का माल सम्मंद्योंतों की जेबे गरम करता रहा है। खैर मानकर में सडकों में दू तरफा लगे सुंदर पेड़ों की टहनिया इन दिनों काफी बढ़ गई है जो प्रकाश व्यवस्ता तता रहागीरों को अर्चन कर रही है। आम जनता की माग है के उन्हें काटा जाए तथा टहनिया हिंदुस मशान को विना मुल्य भेट दी जाए। समाचार संकलन अशोक भाई जोशी।